Problem on continuity and discontinuity of a function. किसी एक गिवन Function के Continuity या Discontinuity से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। Continuity of a Function से क्या मुराद है कि अगर उस Function का जब हम ग्राफ ड्रॉ करें तो वो किसी भी Point पे ग्राफ ब्रेक ना होता हो, कंटिन्यूअस चलता जाए, और अगर उस ग्राफ में ब्रेक आए, जंप्स आए या होल आए तो उसको डिसकंटिन्यूअस Function कहते हैं। एनालिटिकली Function की Continuity को टेस्ट करने के लिए हम ये थ्री स्टेप्स करते हैं, जिसमें से सबसे पहला स्टेप है कि अगर हम किसी Point पे, क्योंकि Continuity हमेशा एक Point पे चेक होती है, अगर हम किसी Point पे Continuity चेक करें तो उस Point पे Function की वैल्यू डिफाइन होनी चाहिए, यानी x की जगह अगर वो Point पुट कर दें तो हमें कोई रियल नंबर आंसर मिलना चाहिए। इसके अलावा उस Function का लिमिट एग्जिस्ट करना चाहिए, जिससे क्या मुराद है, left hand limit, right hand limit और जनरल लिमिट इक्वल होने चाहिए। और थर्ड Point है कि उस Function का उस Point पे लिमिट और उस Point पे उसकी वैल्यू इक्वल होनी चाहिए। अगर ये तीन कंडीशंस फुलफिल हों तो हम कहते हैं कि ये Function कंटिन्यूअस है। तो पहला प्रॉब्लम हम देखते हैं कि हमने Continuity चेक करनी है। Check whether the function below are continuous or not. नीचे पहला Function हमें गिवन है f of x is equal to one over x square at x belongs to minus one to one. अब हमने ये एक गिवन इंटरवल के अंदर Continuity चेक करनी है। पहला Function है f of x equal to one over x square और यहाँ पे एक इंटरवल दिया हुआ है x belongs to minus one to one. इससे क्या मुराद है कि इस Function की हमने Continuity चेक करनी है इस इंटरवल के ऊपर, यानी इस इंटरवल में जितने भी नंबर्स आते हैं माइनस वन से लेके वन के दरमियान तक, उन सारे नंबर्स पे ये Function कंटिन्यूअस है या नहीं है। अब क्योंकि ये क्लोज इंटरवल है इसलिए माइनस वन और वन इटसेल्फ भी शामिल है, तो हम क्या करेंगे, इस इंटरवल के ऊपर Function की Continuity को चेक करेंगे। तो Continuity टेस्ट अप्लाई करते हैं। सबसे पहला टेस्ट क्या है, एफ ऑफ ए हमने फाइंड करना है और इसको डिफाइन होना चाहिए। इस केस में ए क्या है, ए कोई भी नंबर हो सकता है माइनस वन से लेके वन के दरमियान में, माइनस वन भी हो सकता है, वन भी हो सकता है और ज़ीरो पॉइंट फाइव भी, माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, zero, यानी कि रियल नंबर्स माइनस वन से वन के दरमियान में जितने भी नंबर्स आते हैं वो सारे नंबर्स इसमें शामिल हैं। तो इसको हम देखते हैं कि मिसाल के तौर पे x की वैल्यू क्या ऐसी वैल्यू x की हो जाए जिससे Function डिस्टर्ब होए, वो वैल्यू हम देखते हैं। तो अगर x की वैल्यू माइनस वन हो जाए तब Function की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी, x की वैल्यू वन हो तो Function वन आ जाएगा। हम रैंडमली चेक करके देखते हैं f minus one is equal to ये क्या आ जाएगा, वन ओवर माइनस वन का square which is equal to one. इसी तरह से अगर f की वैल्यू वन हो जाए तब ये आ जाएगा one over one square is equal to one. तो x की वैल्यू कुछ भी आ जाए, कोई भी रियल नंबर आ जाए, जब वन से डिवाइड होगा तो आंसर भी एक रियल नंबर होगा, एक्सेप्ट सिवाय एक नंबर के, और वो नंबर क्या है, अगर हमारे पास x की वैल्यू अगर हम ज़ीरो रखें तो इस केस में क्या बनेगा, f of zero is equal to one over zero square which is undefined. Zero पे ये Function अनडिफाइंड है, ज़ीरो के अलावा कोई भी नंबर ले लें उस पे Function की वैल्यू आ जाती है। अब अगर हम देखें तो इस इंटरवल के अंदर ज़ीरो मौजूद है, माइनस वन से वन के दरमियान में ज़ीरो भी आता है, तो इसका मतलब इस इंटरवल के अंदर Function कंटिन्यूअस नहीं है, क्योंकि Continuity चेक में हमने तीनों पॉइंट्स को चेक करना होता है, इसमें से कोई भी एक पॉइंट अगर ट्रू ना हो तो हम कहते हैं कि Function कंटिन्यूअस नहीं है। तो इसमें से जब हम कहते हैं कि इस इंटरवल के ऊपर Continuity चेक करें तो इससे मुराद ये होता है कि इस इंटरवल के अंदर मौजूद हर पॉइंट पे Function कंटिन्यूअस होना चाहिए। ज़ीरो इस इंटरवल के अंदर मौजूद है और ज़ीरो पे Function कंटिन्यूअस नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि जो Function एफ ऑफ एक्स है वो क्या है, इज नॉट कंटिन्यूअस, ये कंटिन्यूअस नहीं है at x equal to x belongs to minus one से वन के दरमियान, जो ये इंटरवल है इसमें Function कंटिन्यूअस नहीं है। इसी तरह से हम एक और एग्जाम्पल भी देखते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम यहाँ पे देखते हैं। ये हमारे सामने एक पीस वाइज डिफाइंड Function है जिसमें हमने इसको Continuity चेक करनी है इस इंटरवल के अंदर वन से टू के दरमियान। तो इसके लिए सबसे पहला टेस्ट क्या है, हमने करना है एफ ऑफ ए को चेक करना है कि ये डिफाइंड है या नहीं है, यानी कि इस इंटरवल के अंदर कोई भी पॉइंट ले लें और उस पॉइंट को Function में पुट करें तो वैल्यू आती है या नहीं आती। तो पीस वाइज डिफाइंड Function का बेस्ट तरीका ये होता है कि हम क्या करेंगे, एंड पॉइंट्स पे और सेंटर वाले एक पॉइंट पे वैल्यू को चेक करेंगे। तो एंड पॉइंट पे है एफ ऑफ वन, क्योंकि जब भी Function लीनियर होता है इस तरह का यानी कि अगर क्वोशेंट फंक्शन ना हो, इस तरह से लीनियर फंक्शन हो, तो वो लीनियर का मतलब है, सॉरी लीनियर नहीं, इस तरह से अलजेब्राइक फंक्शन हो और वो रेशनल फंक्शन ना हो, तो ऐसे फंक्शंस जो पॉलिनोमियल्स हैं वो हमेशा ही कंटिन्यूअस होते हैं। अब चूंकि ये पीस वाइज भी है इसलिए हम क्या करेंगे, हम हर पॉइंट पे एक दफ़ा चेक कर लेते हैं। जैसे हमने वन पे चेक किया एफ ऑफ वन, तो वन के लिए कौन सा हम यूज़ करेंगे, ये वाली वैल्यू को हम यूज़ करेंगे क्योंकि वन इसमें शामिल है। तो यहाँ पे पुट करेंगे one square plus four, one plus four is five. F of one five आ रहा है जो कि डिफाइंड है। इसी तरह एफ ऑफ टू पुट करके चेक करते हैं तो टू इसमें आ रहा है, तो इसमें पुट करेंगे two cube which is equal to eight. और एफ ऑफ थ्री पुट करके चेक करते हैं, सॉरी थ्री नहीं, इनके दरमियान में कोई एक ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम लेते हैं zero point five, zero point five one और टू के दरमियान में आता है तो वो ये वाला हो जाए, सॉरी ज़ीरो पॉइंट फाइव वन से छोटा है तो हम इसको ले लेते हैं। Five into zero point five plus three which is equal to three point two five. तो इन सब पे फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट करती है। फर्स्ट पॉइंट इसका प्रूफ हो गया, यानी कि फर्स्ट टेस्ट कंप्लीट हो गया। तो हम सेकंड टेस्ट पे मूव करते हैं। तो सेकंड टेस्ट क्या है, नंबर टू, हमने कहना है कि लिमिट एग्जिस्ट करता है x टेंड्स टू, तो लिमिट हमेशा हम किसी एक स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर फाइंड करते हैं। तो अभी हम लिमिट फाइंड करते हैं वन के ऊपर। Limit x tends to one exist करता है एफ ऑफ एक्स, ये हमने प्रूफ करना है एग्जिस्ट। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करेंगे। Limit x tends to one from left side f of x is equal to, यानी कि फंक्शन को लेफ्ट साइड से वन की तरफ अप्रोच करें। लेफ्ट साइड से अप्रोच करने का मतलब वन से छोटी वैल्यूज की तरफ से वन की तरफ आएंगे, तो हम इस फर्स्ट पार्ट को यूज करेंगे इस फंक्शन को फाइव एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ पे यूज करेंगे फाइव एक्स की जगह पे वन प्लस थ्री, तो ये इक्वल आएगा एट के। इसके बाद नेक्स्ट है हमने फाइंड करना है right hand limit x tends to one plus f of x is equal to, अब हमने वन से बड़ी वैल्यूज की तरफ से वन की तरफ आना है, तो वो ये सेकेंड पार्ट में फॉल करता है एक्स स्क्वायर प्लस फोर में, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर की जगह one square plus four is equal to five. यहाँ से हमने देखा कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट जो है वो इक्वल नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, limit x tends to one f of x does not exist. क्यों एग्जिस्ट नहीं करता? क्योंकि लिमिट इक्वल नहीं आए हैं। एग्जिस्ट करने का मतलब ये होता है कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल आए। तो इसका मतलब वन के ऊपर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता। हमने इस इंटरवल के अंदर फाइंड करना था, तो इस इंटरवल के अंदर किसी भी एक पॉइंट पे एग्जिस्ट नहीं करता, तो हम यही कहेंगे कि इस इंटरवल पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता। तो हम यहाँ पे नीचे रिजल्ट लिख लेते हैं। जो Function f of x है is not continuous, या हम इसको डिसकंटिन्यूअस भी कह सकते हैं, at x equal to x belongs to 1 से 2 के दरमियान जो इंटरवल है इस पे Function कंटिन्यूअस नहीं है। इसी तरह से एक और प्रॉब्लम स्टडी करते हैं। F of x is equal to modulus of x over x. इसकी Continuity हमने चेक करनी है इस इंटरवल में। सॉरी, ये ओपन इंटरवल है 0 से लेके पॉजिटिव इन्फिनिटी तक। इसके अंदर हमने इसकी Continuity चेक करनी है। तो अगेन सबसे पहला स्टेप ये है एफ ऑफ ए फाइंड करना। F of a is defined, ये हमने प्रूव करना है। अब यहाँ पे ए से क्या मुराद है, 0 से लेके पॉजिटिव इन्फिनिटी तक के कोई भी नंबर को आप पुट कर लें, तो यहाँ पे मॉड्यूलस ऑफ एक्स की क्या डेफिनेशन होती है, f of x equal to minus x over x. अगर एक्स इटसेल्फ नेगेटिव है तो if x is less than 0, और ये इक्वल होता है f of x equal to plus x over x if x is greater than equal to 0। यानी अगर greater than equal to 0 हो तो फिर यहाँ पे प्लस, अदरवाइज यहाँ पे माइनस आ जाता है। अब जो हमारा इंटरवल है इस इंटरवल में 0 इटसेल्फ भी शामिल नहीं है और नेगेटिव नंबर शामिल नहीं है, तो इस पॉसिबिलिटी को हम यूज नहीं करेंगे। इसका मतलब हमारा Function क्या है, f of x is equal to x over x है। ये हमारा Function है। इसको आपने कैंसिल नहीं करना, इसके अंदर वैल्यूज को डायरेक्ट पुट करके सॉल्व करेंगे। अब एक्स ओवर एक्स के अंदर आप इस इंटरवल में से कोई भी वैल्यू पुट करें, 0 शामिल नहीं है, 0 के अलावा कुछ भी पुट करें आंसर हमेशा क्या आएगा, 1 आएगा, क्योंकि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम होगा तो वो कैंसिल होके हमेशा 1 ही आ जाएगा। तो इसका मतलब एफ ऑफ ए एग्जिस्ट करता है, f of a is defined. इस इंटरवल में एफ ऑफ ए डिफाइंड है। अब इसका सेकंड स्टेप चेक कर लेते हैं। Continuity का फर्स्ट टेस्ट कंप्लीट हो गया। सेकंड टेस्ट क्या है, लिमिट एग्जिस्ट करता है। Limit x tends to a f of x exist करता है, ये हमने प्रूफ करना है।
इस केस में लिमिट किस में से लेना है, हमने इस इंटरवल में से जो कि ज़ीरो से इन्फिनिटी तक है, तो हम क्या करेंगे, पहले लेफ्ट हैंड लिमिट ले लेते हैं। Limit x tends to a ही रख लेते हैं। ए का क्या मतलब है, कोई भी नंबर जो इस इंटरवल में से हो वो ज़ीरो के अलावा, जैसे वन भी हो सकता है, ज़ीरो पॉइंट फाइव भी हो सकता है, सेवन या कुछ भी हो सकता है। क्योंकि पूरा एक इंटरवल है तो एक फिक्स नंबर लेने की बजाय मैं ए कंसिडर कर रही हूँ और ए की वैल्यू उस इंटरवल से बिलोंग करती है। F of x is equal to, तो इसका मतलब क्या है कि इस फंक्शन को जब लेफ्ट साइड से अप्रोच करेंगे तो किसके इक्वल आएगा, लिमिट इक्वल आएगा x ओवर ए है तो ये आ जाएगा a over a. A over a क्यों आएगा, क्योंकि हमारे इंटरवल में सारे पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो लेफ्ट साइड से अप्रोच करें तब भी पॉजिटिव ही रहेगा, तो a over a is equal to one. इसी तरह से अगर राइट साइड से भी अप्रोच करें तब भी पॉजिटिव ही रहेगा, limit x tends to a f of x, इसका आंसर भी वन ही आएगा। इसी तरह से limit x tends to a from both side, दोनों तरफ से करें तब भी ये वन ही आएगा। तो सेकेंड कंडीशन भी फुलफिल हो गई है, लिमिट एग्जिस्ट करता है क्योंकि left hand limit, right hand limit और जनरल लिमिट इक्वल हैं। तो अब थर्ड एंड लास्ट कंडीशन देखते हैं, वो क्या है, limit x tends to a f of a is equal to f of a. Sorry, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स आना है। Limit x tends to a f of x is equal to f of a. जब हमने limit x tends to a f of x किया तो वो किसकी इक्वल आ रहा था, वो इक्वल आ रहा था वन के, जबकि एफ ऑफ ए किसकी इक्वल है, एफ ऑफ ए भी वन के ही इक्वल है इस सर्टन इंटरवल में। तो दोनों इक्वल हैं, इसका मतलब थर्ड कंडीशन भी फुलफिल हो गया है। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा फंक्शन है f of x equal to modulus of x over x is continuous, ये कंटिन्यूअस है एट एक्स इक्वल टू यानी x belongs to zero to infinity, इसके लिए ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो इस तरह से किसी भी गिवन इंटरवल में हम फंक्शंस की लिमिट कंटिन्यूटी को चेक कर सकते हैं। आज की वीडियो में हमने प्रॉब्लम सॉल्व किया continuity and discontinuity of a function से रिलेटेड।